हंजी दोस्तों तो जैसा कि आप लोग को पता ही है कि पिछले तीन दिनों में इरान और पाकिस्तान के बीच में मामला काफी गंबीर होता चला जा रहा है दरसल आज से तीन दिन पहले इरान ने पाकिस्तान पर एयर श्ट्राइक करी थी इसके बाद पाकिस्तान बुरी तरीके से बॉखला गया था और इसके बाद से ही ये माना जा रहा था कि पाकिस्तान भी इसका बदला लेने के लिए इरान पर जरूर हमला करेगा और पाकिस्तान ने इरान पर हमला भी किया जी हाँ आप सभी ने सही सुना दरसल स्क्रीन के उपर आप सभी आर्टिकल देख सकते हो और इस प्रकार का हमला करके पाकिस्तान बुरी तरह फस चुका है जो कि अभी इरान का हिस्सा है वहाँ पर पाकिस्तानी फाइटर जेट की तरफ से बंबारी की गई और इस बंबारी के बाद पाकिस्तान ने कहा है कि हमारे बलुचिस्तान में जो बलुचिस्तानी लिबरेशन फ्रंट है वो एक आतंकी संगठन है और उसके ठीकाने इरान के अंदर थे जिसको की हमने एयर श्ट्राइक करके नीज तरह बूत कर दिया है परन्तु पाकिस्तान को इस बात का अंदाजा है कि उसने इरान पर हमला किया है इसलिए पाकिस्तान अब इस मामले को दबा रहा है लेकिन आपको बता दू कि ये हमला होना इरान के लिए बहुत ही बड़ी बात है क्योंकि 1980 में इराक इरान युद्ध के बाद आज 43 सालों के बाद ऐसा हुआ है कि किसी देश ने इरान की जमीन पर ओफिस्यली तरीके से मिसाइल से हमला किया हो और ऐसे में इरान पाकिस्तान को बिल्कुल भी माफ नहीं करने वाला है और अगर इरान पाकिस्तान से बदला नहीं लेगा तो उसके दुस्मन देश अमेरिका और यूरोप में ये खबर जाएगी कि जब पाकिस्तान इस पर हमला कर सकता है तो ये हमारा क्या ही बिगाड़ेगा ऐसे में इरान जरूर ही पाकिस्तान पर हमला करने की तयारी कर रहा होगा फिलाल आपका इस टॉपिक पर क्या राय है और क्या ऐसे समय में भारत को पाकिस्तान पर हमला करके पियो के वापस ले लेना चाहिए कमेंट में जरूर बताएं मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद जैहिंद वंदेमात्रम